हेलो दोस्तों and welcome back to Intra Cognition. तो गाइज इस वीडियो में मैं आपको कुछ fellowships के बारे में बताने वाला हूँ, ठीक है। तो fellowships किसी स्पेशल सोशल कॉज के लिए जो है वो दी जाती है, ठीक है। तो इसमें हम लोग देखेंगे कुछ दस से बारह fellowships जिसमें आपको एक एक जॉब की जैसी होती है फेलोशिप, जहां आपको मंथली जो है वो पेमेंट मिलता है, ठीक है। सैलरी मान सकते हैं आप उसको या स्टाइपेंड मान सकते हैं, और ये काफ़ी अच्छा होता है। यानी कुछ कुछ fellowships हैं जो more than one lakh per month pay करती है, ठीक है। तो up to one lakh twenty five thousand per month आप सैलरी बोल सकते हैं उसको फेलोशिप से आप आ, ले सकते हैं, ठीक है। लेकिन इसमें आपको बहुत ही रिगरस काम करना होता है, ठीक है, सोशल कॉज के लिए, ठीक है। काम में मज़ा आता है, अलग अलग स्ट्रीम, अलग अलग सब्जेक्ट्स के लोग होते हैं, ठीक है, अलग अलग सब्जेक्ट पढ़े हुए, अलग अलग बैकग्राउंड से लोग होते हैं, ठीक है। कई सारे fellowships में आपको फॉरेन ट्रैवल का भी मौका दिया जाता है। तो हम लोग इस वीडियो में कुछ fellowships देखेंगे और आने वाली कुछ और वीडियोस में बनाऊंगा जिसमें आपको international fellowships के बारे में बताऊंगा और ऐसी फेलोशिप जो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस के अंडर होती है लेकिन इंडिया में ही आपको काम करना होता है, ठीक है। तो हम लोग कुछ fellowships इस वीडियो में देख लेते हैं। तो फर्स्ट फेलोशिप जो मैं बताने वाला हूँ वो है Teach For India Fellowship, ठीक है। तो Teach For India Fellowship हर साल इसमें आ, कुछ लोगों को रिक्रूट किया जाता है, ठीक है। दो साल के लिए होती है ये, और इसके अंदर लगभग फेलोशिप आपकी मिलती है ट्वेंटी फाइव थाउजेंड के लगभग। दो एक एक डेढ़ साल पहले ये twenty two twenty one twenty two thousand per month था, अभी शायद ट्वेंटी फाइव थाउजेंड होगा। तो twenty two twenty five thousand per month आप अप्रोक्सीमेटली मान सकते हैं टीच फॉर इंडिया की फेलोशिप, ठीक है। तो ये भी काफ़ी रिगरस होती है। इसकी जो प्रोसेस है आप देखिए, प्रोसेस जो प्रोसेस ऑफ सिलेक्शन है, तो इसमें आपको पहले ऑन इंटरव्यू जो इंटरव्यू होगा वो फ़ोन कॉल पे होगा, then एक ऑफलाइन इंटरव्यू होता है एंड then आप सिलेक्ट होते हैं, ठीक है। तो इसमें कोई रिटन टेस्ट नहीं होता, ठीक है। तो ये फर्स्ट फेलोशिप थी हमारी। आप एक लिस्ट बनाते जाएं, अगर आप मास्टर्स किए हुए हैं, बैचलर्स किए हुए हैं तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं टीच फॉर इंडिया फेलोशिप में, ठीक है। सेकंड Goonj fellowship होती है, ठीक है। गूंज एक ऑर्गेनाइजेशन है, नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है जिसकी फेलोशिप आती है, लेकिन अभी इसमें ओपनिंग नहीं है, तो जिसमें हम ओपनिंग है उसकी बात कर लेते हैं अभी। पिरामल ग्रुप, पिरामल ग्रुप की एक फेलोशिप है Gandhi Fellowship, काफ़ी फेमस फेलोशिप है। इसके अंदर आपको आपको travel allowance, resident means home rent allowance, ठीक है, रहने के लिए आपको दिया जाता है, एंड खाना भी आपको फेलोशिप पीरियड में वहीं वो खुद ही प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। इसके अलावा आपको सिक्सटीन थाउजेंड के आसपास जो है स्टाइपेंड दिया जाता है, ठीक है। तो उसमें आपका कोई खर्चा नहीं है, रहना, खाना एंड ट्रैवल पिरामल ग्रुप की तरफ से होता है, ठीक है। तो ये भी एक अच्छा अपॉर्चुनिटी होता है, मास्टर्स इन सोशल वर्क वालों के लिए ये एक अच्छा अपॉर्चुनिटी होता है, ठीक है। Last date for application thirty April है, ठीक है। अभी इसका ऑनलाइन एप्लीकेशन निकला हुआ है, ठीक है। आप वेबसाइट पे जाके इसको अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। अप्लाई now का ऑप्शन है यहाँ पे।
तो ये था Gandhi Fellowship, पिरामल ग्रुप की तरफ से होता है ये। Then अगर आप क्लाइमेट एक्शन या क्लाइमेट चेंज की तरफ थोड़ा सा आप सेंसिटिव हैं, आप काम करना चाहते हैं क्लाइमेट एक्शन के लिए, तो Anant Fellowship है क्लाइमेट एक्शन के लिए, इसमें इसको आप देख सकते हैं। Then chief minister's urban leaders fellowship होती है, ठीक है। तो chief minister urban leaders fellowship जो है वो एक्चुअल में दिल्ली गवर्नमेंट के द्वारा दी जाती है, ठीक है। तो इसका जो रिगरस प्रोसेस है सिलेक्शन का, और इसमें जो सैलरी है वो भी आप देखेंगे, remuneration of one lakh twenty five thousand per month will be provided to the fellows and seventy five thousand per month will be provided to associate fellows, ठीक है। तो इसमें फेलोज और एसोसिएट फेलोज का सिलेक्शन होता है, ठीक है। और तेईस पोजीशंस होती है, देखिए यहाँ पे seventeen fellows and six associate fellows, ठीक है। दो साल के लिए होता है ये, और हर साल यहाँ पे भी रिक्रूटमेंट आता है, यानी फेलोशिप आती है। तो आप एक बार इसकी वेबसाइट भी चेक करते रहें, दिल्ली गवर्नमेंट की तरफ से होता है ये, chief minister urban leaders fellowship इस फेलोशिप का नाम है, ठीक है। अब चलते हैं chief minister good governance fellowship Haryana, government of Haryana की तरफ से होता है, स्टेट गवर्नमेंट और अशोका फाउंडेशन दोनों मिलकर इस फेलोशिप को ऑर्गेनाइज करते हैं, ठीक है। ये भी बहुत रिगरस फेलोशिप है, सेवेंटी फाइव थाउजेंड के लगभग इसका जो फेलोशिप अमाउंट पर मंथ दिया जाता है, ठीक है। बहुत अच्छी फेलोशिप है, काफ़ी बैकग्राउंड के लोग यहाँ पे आपको मिलते हैं, ठीक है। Then next fellowship पे चलते हैं, Azim Premji Foundation का फेलोशिप है, थर्टी फाइव थाउजेंड के लगभग यहाँ पे आपको फेलोशिप मिलता है। uh, इसका जो ड्यूरेशन है वो पहले तीन साल था, फिर दो साल किया गया, अभी शायद एक साल या दो साल के बीच में है, एक या दो साल है। और इसके बाद आप, अच्छी बात यह है कि आप यहाँ से फेलोशिप करके Azim Premji Foundation में जॉब भी आपका लग जाता है, ठीक है। तो यहाँ आप नीचे देखेंगे तो अगर वेबसाइट पे जाएंगे तो जैसे ये है देव्याश्री सी रिसोर्स पर्सन है ना, तो ये एक फेलो थे पहले Divyashree, and now she is a resource person. Resource person एक वहाँ पे जॉब पोस्ट है, ठीक है। तो दो हज़ार उन्नीस में इन्होंने फेलोशिप किया और अब ये रिसोर्स पर्सन है। इसी तरह से रजत शर्मा रिसोर्स पर्सन है अभी धमतरी छत्तीसगढ़ में, और दो हज़ार अठारह के फेलो हैं ये, ठीक है। तो आप फेलोशिप करके वहीं पे जॉब कर लेते हैं, परमानेंट जॉब आपकी हो जाती है। तो Azim Premji Foundation fellowship भी काफ़ी रिगरस होती है, काफ़ी इंटरेस्टिंग होती है, इसको भी आप देख सकते हैं। Ashoka Fellowship, ठीक है। तो Ashoka Fellowship में आपको काफ़ी सारा ट्रैवल मिलता है, आपको होम रेंट अलाउंस प्रोवाइड किया जाता है, ये भी एक अच्छा फेलोशिप है, इसको भी आप एक बार देख सकते हैं। Then American India foundation का A I F Banyan impact fellowship, इसमें आपको यू एस ट्रैवल करने का मौका मिल सकता है, ठीक है। आपको tickets, visa and home rent allowance, जो भी खाना रहना का खर्चा होता है यू एस में, वो आपको यहाँ इसके अंदर मिल जाता है। बैनियन इम्पैक्ट फेलोशिप इसका नाम है, अभी आप अप्लाई कर सकते हैं, इसमें भी ए I F का होता है ये, अमेरिकन इंडिया फाउंडेशन के लिए। इसमें आपको यू एस के लोगों से मिलने का मौका मिलेगा। अगर इंडिया में भी होता है ये, इंडिया में भी आप आपको यू एस के लोग मिलेंगे अगर आप इंडिया में काम कर रहे हैं तो भी। तो ये भी एक अच्छा फेलोशिप है। Then जो लास्ट फेलोशिप है वो Acumen fellowship है, India fellows are making lasting impact in their country, ठीक है। तो ये यहाँ भी आपको ट्रैवल करने का काफ़ी मौका मिलेगा, ट्रैवल अलाउंस और food allowance and hotel rent and everything they will give you. So ये भी एक अच्छा अपॉर्चुनिटी है, यहाँ भी आप एक साल का होता है ये, ठीक है। तो इसमें कोई फेलोशिप नहीं दी जाती, लेकिन अलाउंसेस हैं काफ़ी सारे, तो आप इसको भी एक बार देख सकते हैं, इसमें भी अभी ओपनिंग है, ठीक है। तो एक्यूमेन फेलोशिप है ये। और तो ये हमने इस वीडियो में इतनी ही फेलोशिप को देखेंगे, आने वाले वीडियोस में हम समझते हैं और जो international fellowships है, जहाँ पे जैसे डब्ल्यू एच ओ का फेलोशिप है या और भी कई सारे fellowships होते हैं, इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन के fellowships हैं, और भी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है जो नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है India में, उनकी तरफ से जो fellowships होते हैं वो भी देखेंगे, ठीक है। तो if you are new to the channel please consider subscribing to it, because on this channel you are getting regular updates about the job post for assistant professor, teaching, non-teaching post, and also about P H D admission notification with fellowships. Okay, so thanks for watching and all the best.